स्वागत है आपका माई INDIA में। जैसा कि हम भारतीय संविधान पढ़ा रहे थे तो इसमें भारतीय संविधान के भाग पाँच में आ गए थे। तो भारतीय संविधान का भाग पाँच जो कि संघ को का वर्णन किया गया तो इसमें अनुच्छेद जो कि अनुच्छेद बावन वगैरह हमने सब डिस्कस कर दिया गया था। तो उसके आगे हम काफ़ी आगे आ चुके थे तो जिसमें हम राष्ट्रपति के आपातकालीन शक्तियाँ क्या क्या उसको हम डिस्कस करेंगे कि राष्ट्रपति जी के आपातकालीन संबंधी मतलब जो वो शक्तियाँ हैं उसको यहाँ पे तीन है, उसको हम डिस्कस करें। तो यहाँ पे राष्ट्रपति आपात जो कि युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह के उत्पन्न परिस्थितियों में उद्घोषणा करने की शक्ति जो कि अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत आता है तो उसको हम डिस्कस करेंगे। और रही बात राज्य आपात एक होता है तो मतलब किसी का कारणवश से राज्य में आपात वगैरह हो जाते तो उसी कंडीशन में जो कि राष्ट्रपति महोदय को राज्य आपात के लिए जो शक्तियाँ प्रदान है तो यहाँ पे किसी राज्य में सर्व संवैधानिक तंत्र के विफल हो जाए, केंद्र की आज्ञा या अनुपालन न करने अथवा संविधान के उप उपबंधों को का पालन न करने की स्थिति में उद्घोषणा करने की शक्ति जो कि अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में लिखा गया। और रही बात वित्तीय आपात तो मतलब वित्त से संबंधित मतलब वित्त आप समझ ही रहे हैं तो उसको डिस्कस करने की ज़्यादा ज़रूरत है। तो भारत में वित्तीय संकट उत्पन्न होने पर जो कि अनुच्छेद तीन सौ साठ के अंतर्गत आता है। और इसके बाद हम आज ये क्या क्या पढ़ेंगे उसको हम डिस्कस करेंगे कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद तिरसठ क्या करता है, है जिसमें उपराष्ट्रपति पद का प्रदान है कि कि उपराष्ट्रपति जी महोदय जी मतलब अनुच्छेद तिरसठ के अंतर्गत इनकी शक्तियाँ तथा इनके कार्य तथा राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के कार्यों की तुलना ये सब डिस्कस करेंगे। तो फिर कुछ समय के लिए आप बने रहिए। तो उपराष्ट्रपति महोदय जी जो भी जैसा कि अनुच्छेद तिरसठ के अंतर्गत आते हैं तो उपराष्ट्रपति के शक्तियाँ एवं कार्यों को प्रधानता का वर्णन कर देंगे। तो यहाँ पे जो दिया गया उसको हम डिस्कस करें कि भारत का एक का एक उपराष्ट्रपति होगा जो राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। तो यहाँ पे मतलब उपराष्ट्रपति जी जी जो है राज्यसभा का सभे सभेन सभापति होते हैं तो पदेन मतलब सभापति होते हैं। तो फिर इसको हम डिस्कस करें थोड़ी सी मतलब उसके बाद संविधान के उप राष्ट्रपति पद से संबंधित प्रावधान संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के संविधान से लिया गया तो संविधान ये मतलब एक क्वेश्चन बनता है। उसके बाद उपराष्ट्रपति के सद दोनों सदनों द्वारा आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणी मत द्वारा चुना जाता है। ऐसे निर्वाचन का मत गुप्त रूप से होता है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन ये निकल के आया कि उपराष्ट्रपति का चुनाव किस कैसे होता है? तो आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली जो कि एकल संक्रमणी मत द्वारा होता है। तो आप ये ये डिस्कस करेंगे। उसके बाद उपराष्ट्रपति के चुनाव में राज्यसभा विधानमंडल के सदस्य मतदान नहीं करते, लेकिन राष्ट्रपति के चुनाव में इसके सदस्य मतदान में हिस्सा लेते हैं। तो एक ये भी क्वेश्चन निकल के आया तो मतलब डायरेक्ट हम डिस्कस कर रहे हैं, वो एक बार मोटी मोटा आपके आँख से गुजर जाएगा तो आप सब कुछ कर लेंगे। इसी को लेके हम इसको कंटिन्यू वीडियो में बना रहे हैं। उसके बाद उपराष्ट्रपति के कार्य समानता राज्यसभा की बैठक की अध्यक्षता करता है। उसके बाद राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवाद क्या है उसको हम डिस्कस करें तो राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में उत्पन्न सभी शंकाओं तथा विवादों की जांच का निर्णय का अंतिम अधिकार जो कि सर्वोच्च न्यायालय का है। तो वो आप इसको डायरेक्ट डिस्कस करें कि मतलब राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति की जो मतलब शंका या ये सब मामले तो उसका निर्णय वगैरह अंतिम अधिकार जो कि सर्वोच्च न्यायालय को। और यदि यदि किसी कारण से सर्वोच्च न्यायालय में राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन को अमान्य घोषित कर दिया जाता है तो उसके उस कंडीशन में क्या था तो उसके द्वारा क्या होगा तो उसके लिए हम कंटिन्यू अब आगे आएँगे कि उपराष्ट्रपति इसके मतलब जो कि यहाँ पे इसके बाद निर्वाचन से संबंधित जो कि विवाद है तो उपराष्ट्रपति चुनाव मतलब ये सब जो होता है तो उसके बाद उपराष्ट्रपति के चुनाव एक संक्रमणी पद प्रतिनिधित्व प्रणाली जैसा हमने डिस्कस किया तो उपराष्ट्रपति का कार्य समानता राज्यसभा की बैठकों की अध्यक्षता करता है। उपराष्ट्रपति निर्वाचन से संबंधित विवाद तो उपराष्ट्रपति का निर्वाचन सभी शंकाओं तथा विवादों की जाँच तथा निर्णय का अंतिम अधिकार जो कि सर्वोच्च न्यायालय तो ये हमने पूरा डिस्कस किया। और रही बात तो थोड़ा आगे पीछे हो सकता है। इसके बाद यदि किसी कारण से सर्वोच्च न्यायालय राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन को अमान्य घोषित कर दे तो उसके द्वारा वो अवधि में किए गए कार्यों को अमान्य घोषित नहीं किया जाएगा। तो जो कि मतलब ये है तो इसको भी हम आपके साथ डायरेक्ट मतलब मुद्दा के साथ डिस्कस करें। उसके बाद राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी किसी विषय का विनिमय संसद विधि द्वारा होता है। तो एक मोटी मोटा मतलब मुद्दा आपके दिमाग में जा रहा होगा कि मतलब ये ये सब इसको ज़्यादा डिस्कस करने से कोई फ़ायदा भी नहीं होगा। उसके बाद राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में किसी रिक्त, रिक्ति के होने का प्रसार प्रश्नगत नहीं किया जा सकता। उसके बाद उपराष्ट्रपति का मतलब जो कि यहाँ पे कुछ अनुमोदन प्रस्ताव वगैरह है कि मतलब सैलरी वगैरह या जमानत राशि कैसे कैसे क्या होती है तो यहाँ पे डिस्कस किया गया। तो उपराष्ट्रपति के उम्मीदवार का नामांकन पत्र भरते समय बीस प्रस्ताव तथा बीस अनुमोदित संख्याओं की आवश्यकता होती है। जमानत राशि कितना तो यहाँ पे दो हज़ार पाँच सौ रुपये से बढ़ाकर पंद्रह हज़ार कर दी है। तो जमानत राशि मतलब कैसे जब्त होती है ये सब, जैसे कि आप हमको कमेंट सेक्शन में बताएँगे कि मतलब जब प्रधानी या चुनाव होता है तो उसमें एक तिहाई मत से होता है, कैसे होता है कि जमानत राशि जो जमा होती है तो उसको कैसे जब्त कर लिया जाता है। तो फिर इसके साथ उपराष्ट्रपति के अधिकार एवं कर्तव्य जो उसको हम डिस्कस करेंगे। उपराष्ट्रपति के अधिकार तथा कर्तव्य क्या है, तो राष्ट्रपति के पश्चात भारत का सर्वोच्च अधिकारी उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति पद एक ऐसा पद है जिसकी जिसके अपने कोई विशेष कार्य नहीं होते, लेकिन वह पदों पर कार्य करता, अतः उसके कार्य दोनों पदों पर आसीन रहते हुए किए गए कार्य हैं। तो यहाँ पे जो कि डिस्कस किया गया तो उसको हम डिस्कस डायरेक्ट कर रहे हैं। रही बात भारतीय संविधान के अनुच्छेद तिरसठ में उपराष्ट्रपति पद का प्रधान है, जिसमें मतलब उनके निर्वाचन को और उनकी पदावधियों और राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति जी को हम दोनों को लेके चल रहे हैं। तो फिर ये सी टेट हो टेट हुआ U P P C S U P S C तथा और सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो कंटिन्यू श्रृंखला बनी रहेंगी, तो बने रहिए my India से। तो यदि राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाए तो पद या पद त्याग या अन्य किसी कारण से उपराष्ट्रपति पद रिक्त हो जाए तो उपराष्ट्रपति मतलब यहाँ पे यही दिखाया गया कि मतलब उप राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते जैसे मतलब किसी कॉलेज विद्यालय में हो गया कि प्रिंसिपल जो होते हैं, उसके बाद वाइस प्रिंसिपल हो गए तो ये इसलिए मतलब होते हैं कि अगर किसी कारण से मतलब जो राष्ट्रपति कार्य कर रहे हैं, अगर मृत्यु हो जाए तो उस कंडीशन में एकाएक देश पे जो लोड पड़ेगा तो तुरंत वहाँ पे निपटारा वगैरह कैसे तो उस कंडीशन में मतलब ये उपराष्ट्रपति जी उस पद को ग्रहण करेंगे और उसको वो वो संभालेंगे, उनके कार्यों को करेंगे। तो यही दिक्कत किया है जब राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति के पद पर कार्य करता है तो वह राष्ट्रपति के वास्तविक अधिकारों का पालन करता है। तो यहाँ पे जो कि दिखाया गया, उसके बाद मिल तथा राष्ट्रपति को मिलने वाले समस्त वेतन भत्ते आदि का लाभ प्राप्त करेंगे। तो यहाँ पे ये सब लाभ उनको मिल जाएगा। अगर किसी कंडीशन में राष्ट्रपति मर गए तो उपराष्ट्रपति, उसके बाद सामान्य स्थिति में उपराष्ट्रपति राज्यसभा का प्रतिनिधित्व करता है तथा उसी पद के वेतन भत्ते एवं परिलब्धियाँ प्राप्त करता है, जो कि यहाँ पे दिखाया गया है। रही बात तो वो भारतीय संविधान को जैसा कि हम डिस्कस किए हैं तो बने रहिए एकदम से, थोड़ा मतलब ऐसे ऐसे हो तो, तो my India के साथ बने रहिए। तो वो भगवान करे आपका दिन शुभमय हो। ये सब तो मतलब चलता रहेगा। ऐसी स्थितियाँ उत्पन्न हो सकता है जिसके राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों की मृत्यु हो जाए। अगर मतलब राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों मर जाएं किसी कंडीशन तो उस उस स्थिति में क्या हो तो, तो पदत्याग हटाए जाने वाले अन्यथा रिक्त होने हो जाए तो तो अनुच्छेद सत्तर जो कि संसद की ऐसी आकस्मिकताओं के लिए उपलब्ध करने की शक्ति दी गई है। तो ऐसी कंडीशन जब मतलब ऐसी स्थिति उत्पन्न जी राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों की मतलब ऐसे तो मतलब दोनों साथ में मरने, अगर मान लीजिए किसी वक्त मतलब दोनों कहीं मतलब मीटिंग पे हैं या या कहीं पे हैं, दो, दो दोनों राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति मतलब दोनों साथ में कहीं मतलब चाय पी रहे हैं या कुछ भी कह लीजिए, अगर किसी कारण से मतलब कोई ऐसा हो नहीं सकता ऐसे तो मतलब जैसे कोई बम ब्लास्ट वगैरह हो गया तो उस कंडीशन में दोनों मर गए तब क्या होगा। तो मतलब बम ब्लास्ट ये सब तो थोड़ा सा मतलब समझाने के लिए है। तो फिर ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों की मृत्यु पद त्याग हटाए जाने या अन्यथा रिक्त हो जाए तो मतलब या तो दोनों मिल के इस्तीफा दे दे, देशद्रोही वगैरह हो जाए, कुछ भी हो जाए तो मतलब पद से एक जनरल से मुद्दा हट जाए तो यहाँ पे अनुच्छेद सत्तर के संसद को ऐसी आकस्मिकताओं के लिए उपलब्ध कराने की शक्ति दी गई। संसद के इस शक्ति के प्रयोग से राष्ट्रपति कृत्यों का निर्वहन अनुच्छेद उन्नीस सौ उनहत्तर में पारित करके एक समय में होने वाली रिक्तियों को उपबंध किया है। तो उसके बाद मई उन्नीस सौ उनहत्तर में जब राष्ट्रपति जाकिर हुसैन का देहांत हुआ, तब उपराष्ट्रपति वी कार्यवाही कार्यवाहक राष्ट्रपति में कार्य कर रहे थे। तो यहाँ पे जो कि मतलब उस समय हुआ था तो उसको एक एग्जाम्पल दे के दिखाया गया है। इसे कुछ दिनों के बाद श्री गिरी ने अपने पद से त्याग दे दिया तो यहाँ पे पद से इस कारण एक साथ दोनों पद रिक्त हो गई। तो यहाँ पे एग्जाम्पल मतलब हम कह रहे थे ना कि होता तो यहाँ पे मतलब ये तो उस समय जो ये थे कि मतलब ये जाकिर हुसैन जी जी का देहांत हुआ, उसके बाद उपराष्ट्रपति बी वी गिरी ये जो कि कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर रहे थे तो कुछ दिनों बाद जो गिरी साहब थे, श्री गिरी ने अपने पद से त्याग पत्र दिया दिया। तो मतलब यहाँ पे उन, वो तो पद मतलब त्याग रहे थे, उसके बाद दबाव वबाव कुछ पड़ा होगा तो यहाँ पे वो ये भी मतलब त्याग पत्र दे दिए। तो इस प्रकार एक साथ दोनों पद रिक्त हो गई। तो संसद ने उस स्थिति को संभालने के राष्ट्रपति कृत्यों का निर्वहन अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर बनाया। तो ये संविधान है, कानून है, ये सब पॉलिटिक्स है, तो इसमें मत पढ़िए। इसके बाद पढ़ाई लिखाई पर ध्यान दीजिए। इसीलिए my INDIA पे के साथ बने रहिए। तो यहाँ पे इस अधिनियम के इस अधिनियम के अधीन जब दोनों पद रिक्त हो जाते हैं तो भारत का मुख्य न्यायाधीश कार्यवाहक राष्ट्रपति में कार्य करता है। उसके बाद उपराष्ट्रपति के कार्यों का के निर्वहन से संबंधित किसी विषय विनिमय संसद विधि बनाकर कर सकती है। तो यहाँ पे ये एक जनरल सा मुद्दा है। उसके बाद उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित संख्याओं, शंकाओं और विवादों की जांच विनिश्चय उच्चतम न्यायालय करेगा, उसका विनिश्चय अंतिम होगा। तो यहाँ पे कोई भी मतलब कंडीशन हो जाए तो उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से शंका वगैरह कोई है तो या विवाद है तो फिर उसको उच्चतम न्यायालय अंत में ले जाए तो उच्चतम न्यायालय उसका निश्चय वगैरह अंतिम निर्णय कर देगा कि नहीं क्या होगा इसके, क्योंकि मतलब सर्वोच्च संविधान ये उच्चतम न्यायालय समझ लीजिए कि एकदम सर्वोच्च है तो अंतिम में मतलब उच्चतम न्यायालय उसको दे देगा। उसके बाद उपराष्ट्रपति के निर्वाचन पर पर आपतित निर्वाचन पूरा होने के बाद की जाएगी। तो उपराष्ट्रपति ये सब जो कि मतलब एक जनरल सा मुद्दा दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे मतलब दिया गया कि कैसे कैसे कि, कितना मतलब उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति के उम्मीदवार की आयु कितना होना चाहिए, निर्वाचन कैसे होगा, ये सब डिस्कस करेंगे। उसके बाद उपराष्ट्रपति कार्यों का निर्वाचन किसी विषय पर संसद विधि बनाकर कर सकती है। तो यहाँ पे जो कि भारत का मुख्य न्यायाधीश कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है तो एक जनरल सा मुद्दा है। उसके बाद उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित शंकाओं विवादों को निश्चय उच्चतम न्यायालय करेगा, यह जो कि हमने डिस्कस किया। उसके बाद उपराष्ट्रपति के निर्वाचन पे आपात निर्वाचन पूरा की जा सके। उसके राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति के उम्मीदवार की आयु पैंतीस वर्ष हो। उसके बाद उपराष्ट्रपति के लिए आवश्यक है कि वह राज्यसभा के सभा के सदस्य के रूप में निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। तो ये इंडियन पॉलिटिक्स है, तो पॉलिटिक्स में न पढ़ के अब नियमों को बस जानते रहिए, पढ़ाई लिखाई पे एकदम मतलब ध्यान दीजिए। उसके बाद उपरा उपराष्ट्रपति व्यवस्था के संसद का सदस्य होता है। तो फिर इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि जो कि मतलब उस समय जो होते थे, तो उसके बाद कार्यवाहक के रूप में कैसे कैसे यहाँ पे कुछ हिस्ट्री वगैरह दिया गया कि इसके बाद उपराष्ट्रपति की मतलब निर्वाचन की आयु उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति जो कि पैंतीस वर्ष उपराष्ट्रपति निर्वाचन पूरा होने के बाद की जा सकती है। और रही बात उपराष्ट्रपति निर्वाचन शंकाओं और विवादों को भी निश्चय उच्चतम न्यायालय के का अंतिम निर्णय होगा। उसके बाद उपराष्ट्रपति राज्यसभा का के सदस्य के रूप में निर्वाचित होने की योग्यता रखता है। उपराष्ट्रपति व्यवस्था क्या क्या संसद का सदस्य होता है। उपराष्ट्रपति का कोई व्यक्ति एक बार से अधिक निर्वाचित हो सकता है। तो ये जो कि मतलब कुछ नियम वगैरह तो इसको दिया गया। तो उसके बाद इस संबंध में कोई सीमा निर्धारित नहीं की गई है कि मतलब एक बार होगा दो बार, तो इसमें संबंध में कोई निर्धारित नहीं। उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति की पदावधि पाँच वर्ष की होगी। तो उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति की पदावधि कितने वर्ष की होती है आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, क्योंकि यहाँ पे पाँच वर्ष होती है। तो आप एक बार लिखेंगे, क्योंकि लिखने से बार बार प्रैक्टिस होता है, इसके बाद एक्सरसाइज बना रहता है। उसके बाद उपराष्ट्रपति पाँच वर्ष के से पूर्व त्यागपत्र राष्ट्रपति को देकर पद से हट सकता है। उसके बाद उपराष्ट्रपति पाँच वर्ष के पूर्व संविधान के उल्लंघन या अन्य किसी, किसी भी आरोप से हटाया जा सकता है। उसके बाद उपराष्ट्रपति को पाँच वर्ष के कार्यकाल से पूर्व ऐसे संकल्प हैं जिसे राज्यसभा के सदस्यों में बहुमत से पारित कर दिया हो तो लोकसभा उसे सहमत से हटाया जा सकता है। तो यदि उपराष्ट्रपति बीमार अथवा अन्य किसी कारण से कार्य करने में असमर्थ हो तो उसकी जगह कोई भी व्यक्ति या पदाधिकारी उपराष्ट्रपति के रूप में नहीं कार्य करेगा। कि मतलब ये नहीं बीमार है कि भैया हम ही आ जाएंगे कि हम संभालें, तो ये सब नहीं चलेगा। उसके बाद उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति चूँकि राज्यसभा का सदस्य नहीं होता, अतः उसे मतदान का अधिकार नहीं, किंतु सभापति के रूप में निर्णायक मत देने का अधिकार प्राप्त है। तो यहाँ पे एक, एक और मुद्दा दिया गया। उसके बाद संविधान के उपराष्ट्रपति का महत्व इस नाते इस नाते है कि जब कभी भी राष्ट्रपति का पद रिक्त हो तो उसे कार्यों का तब तक संपादन करता है और करता है जब तक नए राष्ट्रपति का निर्वाचन न हो जाए। तो यहाँ तक ही बने रहिए, क्योंकि मतलब बस।